हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज वीडियो का शीर्षक है, टाटा एक ब्रांड नहीं है, चमत्कार है। और आज ये साबित हो गया कि किस तरीके से रतन टाटा की कंपनीज आज मार्केट में छाई रही और श्रेय जाता है Tata Motors को। और Tata Motors के साथ साथ आज का पूरा का पूरा दिन टाटा ब्रांड के लिए जो है आज जाता है और टाटा ब्रांड ने आज चमत्कार कर दिया बाजार के अंदर। और सबसे खास बात यह है कि कल Tata Motors के अंदर जो ई व्हीकल्स सेगमेंट के अंदर उनकी सब्सिडरी कंपनीज है, उसके अंदर एक इंटरनेशनल प्लेयर्स की काफ़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट जो है होने वाली है और इसको हाथों हाथ जो है बाजार ने लिया, क्योंकि पिछले कुछ महीनों से लोग यही तलाश रहे थे कि ई व्हीकल्स का कौन सा प्लेयर सबसे बेहतर हो सकता है और उसका पूरा जो है फ़ायदा आज Tata Motors को मिलता हुआ नज़र आया और इसके साथ साथ महिंद्रा एंड महिंद्रा को भी। और महिंद्रा एंड महिंद्रा के बारे में आपको ये भी बताना चाहूँगा कि सात सौ पचास रुपये पर ये हमारा अल्फा मेंबर स्टॉक भी था दो महीने पहले। तो महिंद्रा एंड महिंद्रा पर हमारी सेम ही अप्रोच थी कि इसने जिस तरीके से रियो को बाय किया था और जिस तरीके से इनिशियल इन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी और अंडर वैल्यूड था महिंद्रा एंड महिंद्रा भी, और महिंद्रा एंड महिंद्रा भी आज पाँच परसेंट चला और अब शायद एक अच्छी री रेटिंग शायद महिंद्रा एंड महिंद्रा में भी हो सकती है। तो कुल मिलाकर आज का बाजार ई व्हीकल्स थीम के ऊपर था और टाटा ग्रुप के ऊपर। टाटा के अंदर आप जहां भी टाटा लिखा होगा वो शेयर आज आपको ग्रीन में ही मिलेगा। और Tata Motors बीस परसेंट की तेजी, टाटा कंज्यूमर तीन परसेंट से लेकर चार परसेंट के बीच की तेजी, टाटा स्टील स्क्रीन में मैं इंडेक्स के शेयर्स बता रहा हूँ, टाइटन तो पिछले कुछ दिनों से छाया हुआ है। इसके अलावा आप देखिएगा टाटा पावर्स के अंदर बहुत बेहतरीन तेजी थी, टाटा केमिकल के अंदर बहुत बेहतरीन तेजी थी और इन सब कॉम्बिनेशंस को टाटा की ई व्हीकल से जोड़ के देखा जा रहा है। यानी कि पावर जो आपको चाहिएगी रिचार्जिंग के लिए तो टाटा पावर उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकता है। इसके अलावा टाटा जो केमिकल्स है वो बैटरी सेगमेंट के अंदर काम कर सकता है। Tata Motors देखिएगा वो खुद ई व्हीकल्स में डायरेक्ट प्ले है। इसके बावजूद जो है टीसीएस, शायद हमें लगता है कि टीसीएस भी एक बहुत बढ़िया प्ले होगा, क्योंकि जो उसके सॉफ्टवेयर्स हैं उसके थ्रू जो सारी जो चार्जिंग है या जो पूरी जो सिस्टम है उसको मेंटेन करने में शायद टीसीएस भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। और टीसीएस तो देखिएगा कॉफ़ी can portfolio stock है ही। और इस तरीके से आज बाजार के अंदर ये थीम जो है छाई रही। और आज का दिन इसलिए भी याद रहेगा कि जिस दिन Tata Motors ने बीस परसेंट की पारी खेली थी उसी दिन निफ्टी अट्ठारह हज़ार के पार गया था। और अब जिस दिन से राकेश झुनझुनवाला जी मिले हैं नरेंद्र मोदी से, उस दिन के बाद देखिएगा राकेश झुनझुनवाला के पोर्टफोलियो में चार चांद लगे हुए हैं।
और आज देखिएगा Tata Motors राकेश झुंझुनवाला जी के पर्सनल पोर्टफोलियो का शेयर है, उसके अंदर 20 परसेंट की तेजी। और पिछले कुछ दिनों से आप देख रहे हैं कि टाइटन के अंदर बहुत अच्छी तेजी थी, जो कि उनके खुद के पर्सनल पोर्टफोलियो के अंदर ये शेयर है। तो इस तरीके से आज का जो पूरा का पूरा दिन है वो Tata Motors के नाम था। और बाजार में एक तरफा जो बाइंग थी वो ई व्हीकल्स थीम के ऊपर थी। ऑटोमोबाइल्स के अंदर मारुति जो है शायद अपना मार्केट शेयर खो सकता है, इस उम्मीद में बायर्स उससे थोड़ा सा अभी नदारत रहे। हालांकि देखिएगा Tata Motors की गाड़ियों के ऊपर भी एक अच्छी बुकिंग चल रही है, मारुति की गाड़ी के ऊपर भी अच्छी बुकिंग चल रही है। तो Tata Motors के सामने देखिएगा आज मारुति नहीं चमक रहा था, तो आज ई व्हीकल्स की थीम चमक रही थी, तो वहाँ पे Tata Motors था। फिर दो लोगों ने देखिएगा दिमाग लगाया, भाई महिंद्रा एंड महिंद्रा ने भी इनिशियल इन्वेस्टमेंट की हुई है। इसके अलावा देखिएगा टू व्हीलर सेगमेंट में अगर आप देखेंगे तो बजाज ऑटो की और हीरो होंडा की भी जो है, यानी कि हीरो मोटोकॉर्प की भी अच्छी इन्वेस्टमेंट है। आज बाजार जब सुबह खुले तो खुलते के साथ ही बाजार तेज़ी की तरफ दौड़ने की कोशिश करने लगे, लेकिन शुरू के जो कल के सौदे थे वो शुरू में सेटल होते हुए नजर आए। बाजार ऊपर गया, फिर ऊपर से एक सेलिंग आई और फिर वो सेलिंग आने के बाद बाजार थोड़ा नीचे आया, फिर कंसोलिडेट करता रहा और दिन में करीबन दो बजे के आसपास फिर एक बार तेज़ी की छलांग लगाने की कोशिश की दो बजे के बाद, और फिर सेटल हुआ वन एट वन सिक्स वन पर। लगभग लास्ट के दस से पंद्रह मिनट एक अच्छी सेलिंग जो है ऊपरी लेवल से बैंक निफ्टी स्टॉक्स में देखने के लिए मिली। और इस तरीके से पूरा जो घटनाक्रम है आज के दिन का रहा। और आज जो भी कैंडल आपके सामने बनी है वो कैंडल एक गैप डाउन ओपनिंग थी और ग्रीन कैंडल आपकी जो है बनी है। तो अब ये जो अट्ठारह हज़ार का लेवल था इसको बहुत अहम जो है माना जा रहा था। और जैसा कि पिछले दिनों के अंदर हम, मैं हालांकि छुट्टी पे था, तो जो कल मेरा एनालिसिस था तो मैंने आपको यही बोला कि कौन से ऐसे कॉम्बिनेशंस हैं जिसकी वजह से इंडिया सारे वर्ल्ड को आउट परफॉर्म कर रहा है, तो पूरी वर्ल्ड मार्केट को आउट परफॉर्म कर रहा है। लेकिन मुझे यहाँ पर एक बात और भी ध्यान आती है कि 2008 के अंदर भी ऐसा ही हुआ था जब वर्ल्ड के मार्केट के साथ हम डीकपल कर रहे थे और हमारे बाज़ार लगातार पंद्रह दिन जो है बहुत तेज़ी से जो है काम कर रहे थे। रोज़ जो है पचास से साठ, पचास से साठ पॉइंट से लेके एक सौ दस पॉइंट तक बाज़ार लगातार दस पंद्रह दिन चला था और पाँच हज़ार, पाँच हज़ार एक सौ से सीधा छः हज़ार दो सौ तक जो है बाज़ार चला था तब भी। तो इस तरीके की एक तरफा तेज़ी हमने तब भी देखी थी, लेकिन उस तेज़ी के सामने ये तेज़ी कहीं ज़्यादा बड़ी है, क्योंकि इस समय शेयर्स बहुत ज़्यादा हैं, पार्टिसिपेशन ज़्यादा है, वॉल्यूम्स बाज़ार के अंदर बहुत है, मार्केट कैपिटलाइजेशन देखिएगा थ्री टाइम्स से भी ज़्यादा है, क्योंकि उस समय छः हज़ार दो सौ के आसपास से बाज़ार करेक्ट हुआ था, तो अभी हम देखिएगा करीबन थ्री टाइम्स हैं जो दो हज़ार आठ के लेवल्स थे जब दो हज़ार आठ में करेक्शन आई थी। तो कुल मिलाकर बाज़ार के अंदर तेज़ी, हालांकि सिमिलर आपको ये लगेगी कि इसी तरीके से बाज़ार जो है तेज़ी करता था, लेकिन दो हज़ार छः, दो हज़ार सात और दो हज़ार पाँच के बीच में जो तीन साल जब बाज़ार चले तो वहाँ पर एक साइजेबल करेक्शन भी बीच बीच में आती रहती थी, जो कि इस बार शायद नहीं है, वो मिसिंग है और एक तरफा जो है बाज़ार चल रहे हैं।
Tata Motors आज का 50 पॉइंट का गेनर है निफ्टी के अंदर। फिर रिलायंस देखिएगा 16, Infosys, ITC and Mahindra and Mahindra. और आज मैं ये भी चर्चा करना चाहूँगा, इन्फोसिस के रिजल्ट्स काफ़ी बेहतरीन आए हैं, तो कल शायद इसका रिएक्शन भी आपको देखने के लिए मिलेगा। फ्राइडे को छुट्टी है दशहरे की और अगले हफ्ते में भी एक छुट्टी ईद के नाम की है, तो ये जो एक्सपायरी वाला वीक है नेक्स्ट वीक, ये काफ़ी छोटा होने वाला है, तो इसलिए ऑप्शंस के प्रीमियम आप उसी के हिसाब से जो है देख लीजिएगा। तो ऑप्शंस के प्रीमियम थोड़े से कम होंगे नेक्स्ट वीक के, क्योंकि वीक डेज कम है, वर्किंग वीक डेज कम है। महिंद्रा एंड महिंद्रा भी देखिएगा 10 पॉइंट की तेजी के साथ। मारुति सुजुकी आज का टॉप लूजर था। अगर इंडेक्स की बात करें नीचे लेने के लिए, H U L, S B I life, O N G C और नेस्ले देखिएगा साइड वाइज टाइप में काम कर रहे थे। कुल मिलाकर आज की एडवांस डिक्लाइन रेशो इतनी इंप्रेसिव नहीं थी जितनी कल थी, तो आज डिक्लाइन करने वाले शेयर्स 883 थे। हालांकि सुबह एडवांस जितनी इंप्रेसिव थे उतने शाम तक नहीं रहे, हालांकि लास्ट तक भी डिक्लाइन वाले शेयर्स की संख्या कम ही थी, लेकिन एडवांस जिस तरीके से 934 थे आज, वो सुबह के मुकाबले में शाम तक घटते हुए नजर आए। ये थोड़ा सा जो है बताता है कि स्मॉल और मिड कैप के जो शेयर्स हैं, यानी कि जो ब्रॉडर मार्केट है, वहाँ पर ऊपरी लेवल्स पे थोड़ा सा प्रॉफिट बुक थी। और ये मैं आपके साथ बात कर चुका हूँ। मारुति सुजुकी आज का टॉप टॉप लूजर था, मैं बता, बता चुका हूँ, two point seven five percent की गिरावट। ओ एन जी सी दो percent, S B I life, Coal India, Hindustan Unilever, Nestle, H D F C life, Axis bank, Cipla, Bajaj auto, S B I, Bajaj Finserv, ये शेयर्स थे जो कमजोरी के साथ आज काम करते हुए आपको नजर आए। इसके साथ साथ आप देखिएगा निफ्टी बैंक के बारे में बात करते हैं। निफ्टी बैंक 3863 5.75 के साथ क्लोज हुआ। ये उतना मजबूत नहीं था जितना निफ्टी था। अगर कल तक के चार्ट के बारे में बात करें तो कल तक चार्ट के अंदर निफ्टी बैंक काफ़ी मजबूत था। आज जो नज़र थी हमारी वो थी 39,000 की कॉल ऑप्शंस के अंदर। तो कॉल ऑप्शंस के अंदर किस तरीके के प्रीमियम बने हुए थे उस पर सबकी निगाह थी और 39,000 के ऊपर कॉल राइटिंग जो हो रखी थी वो अनवाइंड नहीं हो रही थी, तो हमें ये तो लग गया था कि 39,000 शायद आज ब्रेक नहीं होगा और उसी के हिसाब से जो ऑप्शंस के जो सेलर्स हैं वो शायद 39,000 और 38,800 के आसपास काफ़ी अच्छी कॉल राइटिंग करते हुए नजर आए और शाम को उन कॉल राइटर्स ने अच्छा पैसा भी जो है कमाया होगा। नीचे की तरफ अगर हम देखें तो एक मेन स्तर था 38,200, जो कि हमें पता है कि बहुत ज़बरदस्त सपोर्ट थी और बाजार ने एक बार 38,600 के नीचे तो गया, लेकिन वो 5 मिनट के अंदर ही वापस आया, तो एकदम ऑप्शंस के प्रीमियम बढ़ गए थे। लेकिन उस समय वेट एंड वॉच की स्थिति की 38,500 और thirty five, thirty eight six hundred में काफ़ी जो है 2 दिन ट्रेड हुआ है और यहाँ से बाजार ने एक बार पलटी कर ली थी और दूसरी बार यहाँ पर कल के दिन में जो है अपने आप को संभाल लिया था। तो ये एक मेन जो है सपोर्ट थी आज, तो जो कि टूटनी नहीं और वहीं से बाउंस कर गया था, तो ये तो पता चल गया था कि रेंज में काम होगा। तो आज एक सीमित दायरे के अंदर निफ्टी बैंक ने काम किया और क्योंकि काफ़ी लंबी तेजी कर चुका था निफ्टी बैंक, तो आज जो है सांस लिया। आज भी H D F C bank ने अपने लाइफ टाइम हाई टच किया, लेकिन उस दिन उन्हीं लेवल्स के ऊपर प्रॉफिट बुकिंग आ गई।
और ये देखिएगा आज की कैंडल्स, तो जो निफ्टी बैंक है उसकी कैंडल रेड कलर में है, इसलिए क्योंकि ओपनिंग प्राइस के नीचे क्लोजिंग हुई है। हालांकि उससे पहले की जो कैंडल्स है वो दो ग्रीन कैंडल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अब आप कहेंगे कि सब बाजार की रेंज क्या है। देखिएगा बाजार अभी एक तरफा बुल ट्रेंड में चल रहा है। अब बाजार जो नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में होता है उस तरीके से काम नहीं कर रहा है, बाजार कुछ अलग तरीके से अलग हवा के अंदर काम कर रहा है। यहाँ पर बस ये है कि बाजार को आप प्ले करते रहिए। बस एक ही चीज़ मैं आपको बोलूँगा जो पिछले दो महीने से बोल रहा हूँ, ये बाजार के अंदर जो भी प्ले करे स्टॉप लॉस के साथ करते रहे, क्योंकि बाजार के अंदर स्टॉप लॉस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टॉप लॉस आप चाहे तो थोड़ा डीप रख सकते हैं, नीचे रख सकते हैं, बट स्टॉप लॉस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस तरीके के बाजार में जब भी अगर नीचे के लेवल्स आए और आपके स्टॉप लॉस ट्रिगर हो तो आपको जो है अपना पल्ला झाड़ लेना है उसी समय पर। पर स्टॉप लॉस नीचे रखिएगा, क्योंकि वोलेटिलिटी में स्टॉप लॉस ट्रिगर, नज़दीक के स्टॉप लॉस होते हैं तो वो ट्रिगर हो जाते हैं। H D F C bank, Kotak Mahindra bank, Federal bank, I C I bank और पी एन बी ये तेजी के सितारे थे आज के। और कुल मिलाकर आज H D F C bank ने ही जो है निफ्टी बैंक को संभाला। कोटक महिंद्रा बैंक ने बार बार कोशिश की ऊपर जाने के लिए, उन ऊपर से सेलिंग प्रेशर आज झेल रहा था बाजार, क्योंकि झेल इसलिए रहा था क्योंकि हमें लग रहा था कि उनतालीस हज़ार की जो कॉल राइटिंग है वो बड़ी ज़बरदस्त हो रखी थी। मैं आज आपके साथ चर्चा भी करूंगा, वो कॉल राइटिंग आज अनवाइंड नहीं होती हुई नजर आई पूरे दिन भर के दौरान। S B I, Axis bank, A U small finance bank and I D F C first bank ये आज कमजोरी के सितारे थे। और आज एक बैंक के बारे में और चर्चा करनी चाहिए मुझे, जो स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है नंबर तीन पर, फेडरल बैंक। फेडरल बैंक में एक ज़बरदस्त ब्रेकआउट जो है देखने के लिए मिला और नाइन्टी थ्री रुपीज़ के आसपास जो है जाकर ये इसने अपने लाइफ टाइम जो हाई थे उनको ब्रेक किया और इस तरीके से शायद एक ब्रेकआउट वाली जो पोजीशंस है वो हंड्रेड रुपीज़ तक के भी प्राइस फेडरल बैंक में दिखा सकती है अगर निफ्टी बैंक में तेज़ी बरकरार रहती है। तो आप ये देखिएगा कि यहाँ से फेडरल बैंक नाइन्टी नाइन और हंड्रेड के बीच में जाके एक बार ट्रेड कर सकता है। और अगर मैं पिछले पैटर्न्स की बात करूँ जो दो हज़ार बीस में डाउनफॉल होने से पहले अगर हम जो फेडरल बैंक को देखते थे तो एक सौ दस रुपये से लेकर एक सौ बीस रुपये तक की एक बहुत बढ़िया रेजिस्टेंस लेवल है। तो अगर ये नाइन्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ के लेवल टच होते हैं और उनको ब्रेकआउट करता है तो एक सौ आठ रुपये से लेकर एक सौ बारह रुपये के बीच में भी बाजार फेडरल बैंक को ले जा सकता है। और फेडरल बैंक देखिएगा, अगर मैंने आपको पिछले भी चर्चा की जब हम लोग I D F C first bank की या येस बैंक की बात करते थे तो मैं आपको बोलता था कि फेडरल बैंक पे आप नज़र बनाइए, फंडामेंटल साउंड है। और इसी तरीके से मैंने छः सात आठ महीने पहले भी एक वीडियो आपके साथ शेयर की थी, उसमें मैंने कहा था कि येस बैंक और I D B I bank के अंदर अगर आप दोनों में से किसी एक को चुनना चाहते हैं तो I D B I bank एक अच्छी चॉइस है, क्योंकि I D B I bank का प्रमोटर एल आई सी और इसी तरीके से I D B I bank कल चलता हुआ भी नजर आए। तो इस तरीके के जो ये मिड योकर जो बैंक्स हैं, क्योंकि अगर बाज़ार में जब भी करेक्शन होती है तो ये बात पक्का है कि बाज़ार में सब कुछ चलना ज़रूरी होता है। तो शायद अभी ये मीडियोकर टाइप के जो बैंक्स हैं उनमें भी एक अच्छा रुझान देखने के लिए मिल सकता है और आज उसकी शुरुआत शायद मीडियोकर बैंक में फेडरल बैंक के साथ हुई और एक दो दिन पहले आपने देखा था बंधन बैंक के अंदर भी इसी तरीके की तेज़ी थी, क्योंकि बंधन बैंक भी काफ़ी ज़्यादा बीटन डाउन है, तो उस वजह से बंधन बैंक में भी नीचे। और मैंने पिछले रिजल्ट एनालिसिस में भी बोला था कि 360 370 रुपये के आसपास बहुत अच्छा जो है वैल्यू बनती है उसके अंदर, क्योंकि बंधन बैंक की असेट्स क्वालिटी की प्रॉब्लम्स हैं। अगर वो असेट्स क्वालिटी रिजॉल्व होती है तो बंधन बैंक अच्छा कर सकता है, तो अभी वहाँ से पचास साठ रुपये ऊपर आ चुका है। हालांकि अभी इतना रिस्क रिवार्ड इतना फेवर में नहीं है जितना पहले था, लेकिन क्योंकि बाजार की तेज़ी को अगर मद्देनज़र रखें, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फंडामेंटल वैल्यूज़ बदल गई हैं, लेकिन बाजार के अंदर जो मोमेंटम है उसके हिसाब से मैं बात आपके साथ कर रहा हूँ। फेडरल बैंक देखिएगा साढ़े पाँच परसेंट की तेज़ी थी और नाइन्टी फोर रुपीज़ के हाई लगाए और ये तीन बजकर बीस पच्चीस मिनट पर लगाए। और Kotak Mahindra bank, R B L bank, H D F C bank, Punjab national bank, IndusInd bank, I C I bank, Bandhan bank, S B I. और मैं आपको डिस्क्लोजर भी दे दूँ, आज मेरे फेडरल बैंक में तेज़ी के सौदे मेरे भी थे और ये सेम सौदे जो है मैंने अपने अल्फा मेंबर्स के साथ भी जो है शेयर किए थे और मुझे ऐसा लगता है कि अभी भी ये ब्रेकआउट करने के बाद आगे चल सकता है। तो सिमिलर पोजीशंस मेरी भी हो सकती हैं, अभी तेज़ी की पोजीशंस फेडरल बैंक में मेरी इंडिविजुअल भी हो सकती हैं। और इसी तरीके से देखिएगा एफ आईज़ ने आज बाइंग की 937 करोड़ की और डी I as ने 431 करोड़ की जो है सेलिंग की। इसी तरीके से इंडेक्स के अंदर अगर आप बात करेंगे तो 1205 करोड़ की आज इंडेक्स में बाइंग है और उसकी के साथ साथ आप देखिएगा कि आज स्टॉक में सेलिंग बिल्कुल ना के बराबर है। तो इसका मतलब है कि एफ I eyes का गेम आप समझ ही नहीं पाएंगे कि वो क्या करना चाहते हैं। तो एफ आईज़ ऊपर लेवल पर ख़रीदते हैं, नीचे लेवल और बेचते हैं। तो इन सब के मद्देनज़र जो है इनके डेटा पॉइंट्स जो है ज़्यादा अब रिलायबल इसलिए नहीं बनते हैं क्योंकि इनकी पोजीशंस हेज होती है और ये अपनी हेजिंग पोजीशंस के हिसाब से ट्रेड करते हैं। तो बहुत सारे लोग जो है सीधा-सीधा ये देखने की कोशिश करें कि ऑप्शंस में क्या बेचा या क्या ख़रीदा है, क्योंकि ऑप्शंस में बेचने से तेज़ी और मंदी दोनों हो सकती हैं, खरीदने से तेज़ी और मंदी दोनों हो सकती हैं। तो तेज़ी और मंदी का सही आकलन जो है ऑप्शंस की जब तक पता ना चले कि पुट बाय है या कॉल बाय है तो उसके बगैर नहीं लगाया जा सकता। तो जो बाकी तीन डेटाज हैं उनसे आप आइडिया लगा सकते हैं। उसके बाद देखिएगा put call ratio, put call ratio Nifty bank के अंदर 1.39 तो थोड़ी सी ऊपर से नीचे आई है और बैंक निफ्टी में भी ऊपर से नीचे आई कल के मुकाबले, तो कंफर्टेबल है, अभी भी न्यूट्रल पोजीशंस है। तो दोनों साइड के रास्ते खुले हुए हैं, तो कोई भी किसी भी तरीके के सौदे हो सकते हैं। कुल मिलाकर बाजार फंडामेंटल वैल्यू से काफ़ी आगे है, लेकिन जो ट्रेडर्स के एंगल से मैं बात करूँ, मैं इन्वेस्टमेंट के एंगल से बात नहीं कर रहा हूँ, जो ट्रेडिंग पोजीशंस है उनके हिसाब से जो है अभी ट्रेडिंग के हिसाब से तो देखिएगा तेज़ी बनी हुई है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा बाज़ार के अंदर, बाज़ार के अंदर एक सबसे खास बात होती है सरप्राइज़ करने की। तो बाज़ार का जो सरप्राइजिंग एलिमेंट है उसके लिए आपको तैयार रहना चाहिए, अलर्ट होकर काम करना जो है सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इस समय पर।
अब देखिएगा अट्ठारह हज़ार की पुट साठ हज़ार कॉन्ट्रैक्ट आज लिखे गए, एक लाख कॉन्ट्रैक्ट। अब ये मान के चलिएगा जी कुल एक लाख कॉन्ट्रैक्ट है, अट्ठारह हज़ार तो इस महीने में टूटने, इस हफ्ते में टूटने वाला नहीं है। ये जो ऑप्शन चेन के डेटा है उसका अट्ठारह हज़ार एक सौ में भी अस्सी हज़ार कॉन्ट्रैक्ट है और अट्ठारह हज़ार दो सौ में छियानवे हज़ार कॉन्ट्रैक्ट है, तेरह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट ऐड किए गए हैं। उसके बाद अट्ठारह तीन सौ में नौ हज़ार कॉन्ट्रैक्ट है, अट्ठारह हज़ार चार सौ में चौंतीस हज़ार है, अट्ठारह हज़ार पाँच सौ में पाँच हज़ार कॉन्ट्रैक्ट है। तो ऑप्शन चेन के एंगल से ये तो बात पक्की है कि अट्ठारह हज़ार बेस है, एटीन थाउजेंड बेस है, साठ हज़ार कॉन्ट्रैक्ट नए लिखे गए हैं, अट्ठारह हज़ार को तो देखिएगा तोड़ने देंगे नहीं है। अगर अट्ठारह हज़ार टूट गया तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी, क्योंकि साठ हज़ार कॉन्ट्रैक्ट आज ही ऐड हुए, तो अट्ठारह हज़ार एक मेजर मेजर सपोर्ट है कल के ट्रेड के लिए, ऑप्शंस की एक्सपायरी के लिए मैं बता रहा हूँ। और अट्ठारह एक सौ में भी हालांकि sixty nine thousand contract add हुए, लेकिन टोटल कॉन्ट्रैक्ट अस्सी हज़ार है, ये भी एक अच्छी सपोर्ट है। लेकिन कुल मिलाकर ये है कि अट्ठारह हज़ार एक सौ हो सकता है कि एक बार ब्रीच हो जाए तो अट्ठारह हज़ार फिर भी एक बहुत अहम लेवल है। ऊपर के लेवल्स पर देखिएगा अभी कोई रेजिस्टेंस है नहीं, क्योंकि जो ऑप्शन चेन्स की जो डेटा है वो अट्ठारह तीन सौ पर नाइन्टी थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, अट्ठारह हज़ार दो सौ में भी नाइन्टी सिक्स थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। तो कुल मिलाकर इस रेंज में अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार तीन सौ ही एक रेंज निकल कर आती है। मैं बैंक निफ्टी के अंदर अगर हम बात करें तो देखिएगा थर्टी नाइन थाउजेंड जिसमें मैं बात कर रहा था, देखिएगा call writing sixty six thousand contract. और ये सिक्सटी सिक्स थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट में सबसे खास बात ये कि कॉन्ट्रैक्ट हट नहीं रहे थे, ये कॉन्ट्रैक्ट हट नहीं रहे थे, यानी कि अनवाइंडिंग नहीं हो रही थी, मतलब थर्टी नाइन थाउजेंड पे ऐड होने लग रहे थे। और इसके अलावा भी थर्टी एट नाइन हंड्रेड पे, एट हंड्रेड पे जिसकी मैंने चर्चा की, यहाँ पे सब जगह कॉल राइटिंग होने लग रही थी। और इसके साथ साथ अगर पुट राइटिंग की बात करें तो पुट राइटिंग इतनी गजब नहीं थी। पुट में तो अनवाइंडिंग होगी, देखिए अड़तीस तीन सौ में, अड़तीस दो सौ में, अड़तीस एक सौ में अनवाइंडिंग हो गई। तो ये तो पता था कि ऊपर रेजिस्टेंस जो है खा रहा है। और लेकिन और इसी ये जो अनवाइंडिंग हुई है, ये भी जब हुई, जब तीन बजकर बीस मिनट हुए तो बाजार ने ऊपर से जो है संभलने से मना कर दिया। जब थर्टी एट सेवन हंड्रेड के ऊपर बाजार नहीं टिक पाया तब देखिएगा ये अनवाइंडिंग आपको नीचे की पुट के अंदर देखने के लिए मिली। तो जो है मंदी करने वाले लोग जो है अड़के खड़े हैं कि भाई थर्टी एट एट हंड्रेड एक मेजर रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रही है, thirty eight nine hundred thirty nine, तो हो सकता है कि थर्टी नाइन हंड्रेड शायद कल की एक्सपायरी में पार ना हो। और नीचे के लेवल्स में अगर हम बात करें तो नीचे थोड़ा सा कंफर्ट कम है, लेकिन फिर भी आप देखेंगे कि अड़तीस हज़ार की पुट में भी ओपन इंटरेस्ट जो है आप देखिएगा घटता हुआ नजर आया। लेकिन फिर भी देखिएगा टोटल कॉन्टैक्ट के मामले में अभी भी सेवेंटी वन थाउजेंड कॉन्टैक्ट्स हैं, तो अभी भी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपको थर्टी एट थाउजेंड की पुट में ही है, तो थर्टी एट थाउजेंड तो शायद टूटने का नहीं कल। तो एक रेंज आप निकल के देख सकते हैं थर्टी एट से थर्टी एट एट हंड्रेड जो है, थर्टी एट हंड्रेड एक रेजिस्टेंस अगर टूटता है तो थर्टी नाइन हंड्रेड तक भी जा सकता है। और क्योंकि थर्टी एट हंड्रेड में अगर फिर जो कॉल राइटर अगर वो ट्रैप होएंगे तो दो सौ पॉइंट आप मान के चलिएगा थर्टी नाइन थाउजेंड तक जा सकता है। हालांकि मुझे कल थर्टी एट एट हंड्रेड भी पार होता हुआ नहीं लग रहा है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार वो चार पाँच दिन की तेज़ी, तो जो तेज़ी वाली पोजीशन है उन्होंने अपनी पोजीशन काट रही है। तो सेटलमेंट जो है जहाँ पर अभी बैंक निफ्टी है इसी से सौ दो सौ पॉइंट ऊपर या नीचे होने की संभावना ज़्यादा है। तो इसी के आसपास जो है घूमता रहेगा, मंडराता रहेगा, इसी की संभावना ज़्यादा है। क्योंकि ज़्यादातर ऑप्शन जो है अड़तीस दो सौ के आसपास, जो अगर मैं आपको बात बोलूँ तो अड़तीस दो सौ एक मेजर जो है जहाँ पर वर्किंग हुई है पूरे पूरे इस हफ्ते के दौरान, थर्टी एट टू हंड्रेड पे सबसे ज़्यादा घंटे काम हुआ है। तो thirty eight two hundred, thirty eight one hundred ये एक मेजर सपोर्ट है। बेशक से ओपन इंटरेस्ट में थर्टी एट थाउजेंड नज़र आ रही होगी और इसी तरीके से ऑप्शन चेंज के हिसाब से थर्टी एट एट हंड्रेड एक रेजिस्टेंस है। तो थर्टी एट टू हंड्रेड से thirty eight eight hundred best ये सिनेरियो के अंदर, इस रेंज के अंदर शायद बाजार काम करता हुआ आपको नजर आएगा। तो आज की ये चर्चा मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। इसके अलावा मैं आपको बता दूँ इन्फोसिस के अच्छे रिजल्ट आए हैं, काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट्स हैं। हालांकि विप्रो के मार्जिन्स थोड़े से रिड्यूस हुए, लेकिन प्रॉफिट उम्मीद से अच्छे हैं। और इसके अलावा जो रिजल्ट्स हैं इंडेक्स की दोनों कंपनीज, और भी कुछ कंपनीज़ के रिजल्ट आए, छोटी कंपनीज़ हैं जो कि हालांकि इंडेक्स पे ज़्यादा मैं इम्पैक्ट नहीं करती हैं। तो एक ए बी मनी के जो है रिजल्ट्स हैं वो भी हालांकि मैंने देखे नहीं है, बट मैं आपको विप्रो और इन्फोसिस के बारे में बता दूं कि रिजल्ट जो है विप्रो के उम्मीद से मुझे थोड़े से कमज़ोर लग रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके का रनअप हुआ, इन्फोसिस में पंद्रह रुपये का डिविडेंड भी है और कुल मिला के रिजल्ट में और मार्जिन्स में इंप्रूवमेंट भी है। लेकिन शेयर्स बहुत पहले चल चुके हैं, तो इसलिए मैं किसी भी तरीके की बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ। तो आप अपना जो भी ट्रेडर लें तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर सलाह लीजिएगा। जो भी चर्चा मैंने इस एनालिसिस के अंदर की है वो बिल्कुल ओपन माइंडेड की है। मैं किसी भी तरीके की बाय या सेल रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, केवल और केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए आपके साथ ये मैंने सारी चर्चा की है। आपको ये वीडियो कैसी लगी जरूर से जरूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.